नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel engineer Gopal Patel पर। सो फ्रेंड्स, आज हम लोग Uttar Pradesh power corporation of limited, ठीक है, UPPCL TG2 के PREVIOUS YEAR QUESTION का डिस्कशन करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और इसका एग्जाम 24 जनवरी 2019 को हुआ था, उसका आज हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है, जिसमें आप लोगों को टोटल 250 क्वेश्चन पूछे जाते हैं 3 घंटे में, ठीक है फ्रेंड्स, जिसमें आप लोगों को 50 कंप्यूटर के, 20 रीजनिंग के, 15 क्वेश्चन हिंदी के, 15 क्वेश्चन इंग्लिश के एवं 150 फ्रेंड्स आपका टेक्निकल ब्रांच से होता है, ठीक है। तो आज हम लोग टेक्निकल ब्रांच यानी इलेक्ट्रीशियन का डिस्कशन करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो आइए बिना देर के पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग टेक्निकल का। और फ्रेंड्स वीडियो पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों यारों में जितना हो सके शेयर करें, ठीक है। अगर आप चैनल पर भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। पहला क्वेश्चन है, किसी डीसी जनरेटर में इंटरपोल फील्ड कॉइल्स डैश से जुड़ी होती है, तो यह जुड़ा होता है आर्मेचर बाइंडिंग के साथ श्रेणी क्रम में, ठीक है, श्रृंखला में। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, किसी पूर्णतया आवेशित सीसा अम्ल बैटरी का विशिष्ट गुरुत्व क्या होता है, तो यह होता है फ्रेंड्स 1280, ठीक है। Next question, question number third देखते हैं, Which type of switch is used in staircase wiring where one lamp is controlled by more than two places, तो इसे हम लोग इंटरमीडिएट स्विच कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं, an insulating material should have, तो इंसुलेटिंग मटेरियल का लो कॉस्ट होता है, high dielectric strength and high mechanical strength होता है, ठीक है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं हम लोग, भारत में बिजली की प्रचालन आवृत्ति डैश होती है, तो भारत में बिजली प्रचालन की आवृत्ति होती है 50 हर्ट्ज और ये होता है फ्रेंड्स एसी के लिए, ठीक है, और डीसी के लिए 0 हर्ट्ज, ठीक है, ध्यान रखना आप लोगों को। और जो मैं एक्स्ट्रा पॉइंट बताऊंगा फ्रेंड्स आप सब लोग नोट करते रहिएगा, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। किसी इलेक्ट्रिक बूस्टर के लिए किस प्रकार के जनरेटर का उपयोग किया जाना चाहिए, तो यह कहता है friends series generator. Question number 7 देखते हैं हम लोग, किसी बैटरी को 40 ओम प्रतिरोध से जोड़ा जाता है, यदि करंट एक ओ, एक एम्पियर पैदा किया जाना है तो बैटरी का वोल्टेज, तो बैटरी का वोल्टेज भी बराबर फार्मूला होता है फ्रेंड्स आई आर, ठीक है, आई हमारा 1 है और आर हमारा 40 है, तो वोल्टेज हमारा कितना हो जाएगा 40 वोल्ट। इसका सही आंसर होगा option B. Question number 8 देखते हैं हम लोग, Which type of fire extinguisher is used with electric fire, तो हम लोग सी सी एल फोर, ठीक है फ्रेंड्स, कार्बन टेट्राक्लोराइड का उपयोग करते हैं इलेक्ट्रिक फायर एक्सटिंग्विशर के रूप में, जिसे हेलोन या सी टी सी टाइप कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं, Lumen per watt, lumen per watt किसकी एसआई यूनिट होती है? तो ये होता है ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ठीक है फ्रेंड्स, ल्यूमिनियस इंटेंसिटी का एसआई यूनिट होता है lumen per watt. Next question, question number ten देखते हैं। एक ए वी ओ मीटर डैश को माप सकता है, इसके नाम में ही छुपा है फ्रेंड्स, ए से हमारा एम्पियर, we से वोल्ट, ओ से ओम मीटर, ठीक है। तो एम ए वी ओ मीटर हमारा करंट, ई एम एफ एंड प्रतिरोध को माप सकता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं हम लोग। ओ सी बी का पूर्ण रूप क्या होता है? तो ओ सी बी का पूर्ण रूप होता है oil circuit breaker. Question number twelve देखते हैं हम लोग। जल्दी जल्दी हम लोग क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, ठीक है, ताकि आप लोग का समय बच सके और आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देखने को मिल जाए। Which type of diode is used in voltage regulators? तो Zener diode. Next question, question number thirteen देखते हैं। किसी डीसी जनरेटर का ईएमएफ का समीकरण क्या होता है? तो ईएमएफ का फॉर्मूला होता है friends P N Z five I sixty A, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। देखिए यहाँ पर आगे पीछे लिखा हुआ five N Z P by sixty A. Question number fourteen देखते हैं हम लोग। किसी S F six circuit breaker का क्रियाशील वोल्टेज डैश होता है, तो यह होता है फ्रेंड्स छत्तीस किलो वोल्ट से सात सौ साठ किलो वोल्ट तक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं हम लोग। V V V F triple V F drive से क्या आशय है? तो इसका फुल फॉर्म होता है friends variable voltage variable frequency induction motor drive, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं हम लोग। एक सामान्य एक समा सभा कक्ष में निम्नलिखित संस्थापना करने की आवश्यकता है। छः एम्पियर के तीन पिन वाले आठ सॉकेट, चालीस वाट वाली आठ ट्यूबलाइटें, दस सीलिंग फैन और पाँच एग्जॉस्ट फैन सर्किटों की डैश की जरूरत होगी। तो यह चार सर्किट की जरूरत होगी, ठीक है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन देखते हैं। ऐसा ट्रांसफार्मर जिसमें कोई हानि नहीं होती है उससे हम लोग आइडियल ट्रांसफार्मर कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। हिंदी में आदर्श ट्रांसफार्मर, और इसका एफिशिएंसी होता है, ध्यान रखना आप लोग को, हंड्रेड परसेंट, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें कोई लॉसेस नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं। एक एसी सर्किट में फॉर्म फैक्टर का मान क्या होता है? तो फॉर्म फैक्टर का मान होता है वन पॉइंट वन वन, वहीं आपको पीक फैक्टर बोले, ठीक है। पीक फैक्टर का मान होता है one point four one four. Question number eighty nineteen देखते हैं फ्रेंड्स। किसी विद्युत बल्ब का फिलामेंट बना होता है, तो विद्युत बल्ब का फिलामेंट बना होता है टंगस्टन का, ठीक है। और टंगस्टन को हम लोग डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। इसका एटॉमिक नंबर होता है सेवेंटी फोर और इसका गलनांक होता है फ्रेंड्स अप्रॉक्स चौंतीस सौ डिग्री सेल्सियस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं हम लोग। अस्थायी चुंबक बनाने के लिए किसका उपयोग होता है? तो अस्थायी चुंबक बनाने के लिए कार्बन इस्पात का उपयोग होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं।
किसी प्रत्यावर्तित को उत्तेजित करने वाला एक्साइटर डैश होता है, तो यह हमारा होता है शंट जनरेटर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं। तारों के विद्युत रोधी प्रतिरोध को मापने में प्रयुक्त उपकरण कौन सा है, यानी इंसुलेशन रेजिस्टेंस, ठीक है फ्रेंड्स। तो यह मेगर का उपयोग करते हैं, ठीक है, और मेगर का ही उपयोग हाई रेजिस्टेंस मेजर करने के लिए करते हैं, ठीक है, हाई रेजिस्टेंस। और हाई रेजिस्टेंस का मान होता है फ्रेंड्स हंड्रेड किलो ओम से अधिक, ठीक है, हाई रेजिस्टेंस का वैल्यू होना चाहिए हंड्रेड किलो ओम से अधिक। Next question, question number twenty three, किसी इलेक्ट्रॉन पर प्रभाव होता है, तो इलेक्ट्रॉन पर प्रभाव होता है फ्रेंड्स वन पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। और यहाँ पर माइनस आपको जरूरी है, ठीक है फ्रेंड्स, प्रोटॉन का बोलेगा तो प्रोटॉन प्लस रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं। ड्रॉ दो ट्रांसफार्मरों की तुल्या तुल्यकालिता के लिए निम्नलिखित में कौन सी प्रमुख शर्त है, तो इसके लिए प्रमुख शर्त होना चाहिए फ्रेंड्स फ्रीक्वेंसी सेम रहना चाहिए, सेम फेज सीक्वेंस रहना चाहिए, ठीक है, और वोल्टेज भी, ठीक है। तो इसका सही आंसर रहेगा option three. Next question, question number twenty five देखते हैं। सतह पर वाहक ना, नाली वाली वायरिंग के मामले में दो सैडलों के बीच अधिकतम दूरी डैश से कम नहीं होना चाहिए, तो यह 60 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखते हैं। जनरेटर डैश के सिद्धांत पर कार्य करता है, जो जनरेटर फैराडेज के इंडक्शन मोटर पर काम करता है, ठीक है फ्रेंड्स, फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। वहीं अगर आपको ये ऑप्शन में नहीं देता और ऑप्शन में फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल देता तो वो भी होता है, ठीक है फ्रेंड्स, फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल, ठीक है, जनरेटर। और वहीं आपको मोटर बोले तो मोटर फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल पर वर्क करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं। निम्न में कौन सबसे कुशल और बड़ी उपयोगी अवमंदन डैम्पिंग प्रणाली है, तो यह फ्रेंड्स ईडी करंट प्रणाली। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं। प्रकाश व्यवस्था उपकरणों वाले टर्मिनल बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है, जैसे आदि में स्विच, सॉकेट आदि, ठीक है, इसको बनाने के लिए पीतल का उपयोग किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और पीतल किसका मिश्रण होता है, तो पीतल, कॉपर एवं जस्ता, ठीक है। Next question, question number twenty nine, एक डीसी जनरेटर में अधिकतम दक्षता तभी होगी जब परिवर्ती हानि यानी वेरिएबल लॉस, ठीक है friends, variable loss is equal to constant loss, ठीक है, स्थिर हानि के बराबर होगी, तब उसमें जनरेटर का दक्षता अधिकतम होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं। किसी पावर ट्रांसफार्मर में टेपिंग स्विच डैश से जुड़ा होता है, तो power transformer tapping switch secondary winding से जुड़ा होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं।
किसी विद्युत परिपथ में 50 ओम वाला प्रतिरोध 200 वोल्ट आपूर्ति संबंधित है, तो आई आई बराबर वी बटे आर, भी कितना है 200 वोल्ट और आर कितना है 50, तो 50 से के 200, 4 एम्पियर इसका सही आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 32 देखते हैं। किसी एसी सर्किट में प्रतिक्रियाशील शक्ति यानी रिएक्टिव पावर द्वारा दिया जाता है, तो यह दिया जाता है friends V I sine theta, ठीक है। वहीं आपको बोले कि रिएक्टिव पावर को हम लोग कैसे डिनोट करते हैं, तो यहाँ पर आपको बोल दे कि ट्रांसफार्मर का रिएक्टिव पावर कैसे डिनोट करेंगे, तो यहाँ से के वी ए आर, ठीक है फ्रेंड्स, are का मतलब यहाँ पर रिएक्टिव, ठीक है। Next question, question number thirty three, question number thirty three है किलो वाट आवर मीटर या फिर इसको हम लोग एनर्जी मीटर कहते हैं, is an, तो ये हमारा इंटीग्रेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट होता है, ठीक है फ्रेंड्स, जहाँ पर आपको जिस मीटर के अंत में आवर मीटर लग जाए, ठीक है, आवर मीटर लगा लग जाए तो हमारा होता है integrating type instrument. Drum switch का उपयोग डैश में किया जाता है, ड्रम स्विच का उपयोग सजावटी प्रकाश व्यवस्था में किया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 35 देखते हैं। किसी ट्रांसफार्मर में श्वसनको यानी ब्रीथर का उपयोग किस लिए किया जाता है, तो यह क्या जाता है हवा से नमी को खींचने के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 35, और फ्रेंड्स ध्यान रखना है आप लोगों को कि ब्रीथर में जो हमारा सिलिका जेल रहता है, ठीक है, सिलिका जेल रहता है, ठीक है, और यही हमारा जो बाहर से नमी को खींचता है, तो सिलिका जेल हमारा जो शुद्ध रहता है वो हमारा ब्लू कलर यानी नीला रंग का रहता है, और जब वह ख़राब हो जाएगा यानी पा-, उसमें पानी सोख लेगा तो वह पिंक कलर का हो जाएगा, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं आप, आपके अगल बगल ट्रांसफार्मर लगा रहेगा तो वहाँ पर एक ब्रीथर रहता है, ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 देखते हैं। निम्नलिखित में कौन कम रख रख रखाव वाला मोटर है, तो यह मोटर है इंडक्शन मोटर, ठीक है। 37 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। प्रतिरोधक क्षमता की एसआई यूनिट क्या होती है, तो यह होता है ओम, ठीक है friends. Question number 38, clip on meter क्या होता है, तो यह करंट ट्रांसफार्मर, और करंट ट्रांसफार्मर हमारा स्टेप अप ट्रांसफार्मर की तरफ वर्क करता है, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखना आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर 39, एलटी और एचटी लाइन पर काम करने वाले इलेक्ट्रीशियन के पास होना चाहिए, क्या होना चाहिए, तो वायरमैन प्रमाण पत्र। क्वेश्चन नंबर 40 देखते हैं। किसी पावर वायरिंग प्रणाली में तांबा वाले कंडक्टर्स का अधिकतम भार डैश से कम नहीं होना चाहिए, तो यह होता है एक दशमलव पाँच मिलीमीटर स्क्वायर, ठीक है, एम एम स्क्वायर से कम नहीं होना चाहिए। In an AC circuit the total resistance is called, total resistance हमारा इंपिडेंस कहलाता है, और इंपिडेंस को हम लोग जेड से डिनोट करते हैं, और जेड वाला फार्मूला होता है root under R square plus X square, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 42 देखते हैं। किसी पावर सब सर्किट में अधिकतम भार डैश से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो यह 3000 वाट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है friends. Question number 43, Buchholz relay का उपयोग आमतौर पर उपकरण की सुरक्षा के रूप में किया जाता है, तो यह ट्रांसफार्मर की सुरक्षा के रूप में किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और क्लोज रिले हमारा गैस एक्चुएटेड रिले होता है, ठीक है, गैस एक्चुएटेड रिले, और यह इंटरनल फॉल्ट से बचाने में मदद करता है, ठीक है फ्रेंड्स। यह ट्रांसफार्मर के आंतरिक सुरक्षा के लिए उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 44 देखते हैं, प्रत्यावर्तित यानी अल्टरनेटर में निर्धारित किया जाता है, तो अल्टरनेटर को हम लोग के वी एस डिनोट करते हैं, ठीक है, और ट्रांसफार्मर को भी हम लोग के वी एस डिनोट करते हैं। Question number 45, induction motor के तुल्यांकी गति और वास्तविक गति के बीच का अंतर क्या कहते हैं, तो इसे हम लोग स्लिप कहते हैं, ठीक है, विचलन फिसलन। एस वाला फॉर्मूला होता है N S, synchronous speed minus N R, rotor speed, ठीक है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 46, अधिकांश सिंगल फेज वाले मोटर में आमतौर पर किस प्रकार की बाइंडिंग का उपयोग किया जाता है, तो यह किया जाता है कॉन्सेंट्रेटेड बाइंडिंग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं हम लोग, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर एक, तो क्या होता है पोटेंशियल ट्रांसफार्मर हमारा स्टेप डाउन, और ऊपर मैंने बताया था फ्रेंड्स करंट ट्रांसफार्मर हमारा स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है। क्वेश्चन नंबर 48 देखते हैं, कौन सा दोलक ऑसिलेटर ज़्यादा स्थिर रहता है, तो क्रिस्टल कंट्रोल ऑसिलेटर हमारा ज़्यादा स्थिर रहता है, ठीक है। 49 नंबर, छुपाई गई या वाहिका नली वाली वायरिंग को डैश भी कहा जाता है, तो इसे हम लोग भूमिगत नाली पाइप वायरिंग कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में जितना हो सके शेयर कीजिएगा जो भी UPPCL TG2 की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि उन्हें उनका एग्जाम 19 मार्च से चालू होगा, ठीक है। और ये उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट है जो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से I T I क्यों है, ठीक है फ्रेंड्स, और उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट हुआ जो भी इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 50 देखते हैं, विद्युत कार्य के लिए किस तरह के जूतों का उपयोग किया जाता है, तो यह मोटे रबड़ सोल वाले चमड़े के जूते का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 51, चल कॉइल प्रकार वाले उपकरण डैश पर काम करते हैं, तो ये हमारा सिर्फ डीसी पर काम करता है, ठीक है फ्रेंड्स। इसको इंग्लिश में PMMC permanent magnet moving coil कहते हैं, ठीक है, और इसका स्केल लीनियर होता है, ठीक है। Question number 52, MG set और रोटरी कन्वर्टर डैश बदल देते हैं, तो यह एसी को डीसी में बदलता है, ठीक है friends. Next question, question number 53, पाँच एचपी तक तीन फेज वाला 415 वोल्ट 50 हर्ट्ज स्क्वायरल केज प्रेरण मोटर डैश के उपयोग से शुरू किया जाता है, तो यह DOL starter direct online starter से यूज किया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 54, किसी डीसी मोटर की दिशा डैश द्वारा बदली जा सकती है, तो यह प्रत्यावर्ती फील्ड या आर्मेचर में किसी एक जुड़े संयोजन से। क्वेश्चन नंबर 55 देखते हैं हम लोग, संकीर्ण जगहों में काम करने के लिए किस प्रकार के प्लायर्स का उपयोग किया जाता है? तो यह किया जाता है लंबे नोक, नोकदार प्लायर्स का उपयोग। क्वेश्चन फिफ्टी सिक्स देखते हैं, निम्न में से कौन विद्युत रोधी है? तो विद्युत रोधी हमारा फाइबर है, बाकी सब हमारा तीनों विद्युत का सुचालक है। तीन फेज वाले स्क्वायरल केज मोटर के शुरुआती करंट डैश होता है, तो होता है फ्रेंड्स स्टार्टेड यानी रेटेड करंट से पाँच से छः गुना अधिक होता है। क्वेश्चन फिफ्टी एट देखते हैं, एक अवरोधक पर चांदी वाली पट्टी के लिए सहनशीलता होती है प्लस माइनस टेन परसेंट, ठीक है फ्रेंड्स, चांदी के लिए प्लस माइनस टेन परसेंट और सोना के लिए हमारा प्लस माइनस पाँच परसेंट, ठीक है, और कलरलेस यानी रंगहीन के लिए हमारा प्लस माइनस बीस परसेंट। तो इसका सही आंसर होगा option D. Question number fifty nine देखते हैं, टोराइड एक क्या होता है? तो टोराइड हमारा एक सोलेनॉइड, ठीक है फ्रेंड्स, सोलेनॉइड इसको इंग्लिश में कहते हैं, और यह तार की एक कुंडलित कॉइल होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी देखते हैं, पश्च अंतराल शब्द आमतौर पर किस संदर्भ में प्रयोग किया जाता है? तो यह किया जाता है डीसी आर्मेचर बाइंडिंग के संदर्भ में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन देखते हैं, किस प्रकार की बाइंडिंग में कॉइल एक दूसरे के साथ परस्पर छादी होती है? तो यह होता है चैन वाइंडिंग, ठीक है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू देखते हैं, विद्युत मापी उपकरणों में हेयर स्प्रिंग किसकी बनाई जाती है? तो यह बनाया जाता है फास्फोरस ब्रॉन्ज, ठीक है फ्रेंड्स, फास्फोरस ब्रॉन्ज का बनाया जाता है। Next question, question number sixty three, रेती में प्रयुक्त होने वाला सामग्री क्या है? तो रेती में प्रयुक्त होने वाला सामग्री है उच्च carbon steel. Question number sixty four देखते हैं, कृत्रिम श्वसन की साधारण और आसान विधि क्या है? तो यह है मुंह से नाक वाली विधि। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखते हैं, किसी सीसा अम्ल बैटरी में प्रति सेल नेगेटिव प्लेटों की संख्या क्या होती है? तो यह होता है पॉजिटिव प्लेट से एक अधिक, ठीक है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स देखते हैं, एक कार्बन पर रंगों का कोड इस प्रकार रखते हैं, पहले लाल, फिर पीला, फिर भूरा और अंत में सिल्वर। तो सिल्वर के लिए हम लोगों ने क्या पढ़ाया है फ्रेंड्स, प्लस माइनस टेन परसेंट होना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन से देखिए, देखिए प्लस माइनस बीस परसेंट नहीं, प्लस माइनस पाँच परसेंट, ठीक है फ्रेंड्स। और लाल B B Roy, black brown red zero one two, और टू हमारा रेड के लिए, तो दो से हमारा चालू हो रहा है, तो दो चार वन जीरो, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका सही आंसर हो गया option B. Question number sixty seven देखते हैं, एक वेब बाइंडिंग में समांतर पदों की संख्या होती है दो, ठीक है फ्रेंड्स, इसका ऑप्शन बी नंबर गलत है, ठीक है, इसका सही आंसर रहेगा दो। Next question, question number sixty eight, ampere dash की इकाई है, तो एम्पियर विद्युत धारा का इकाई है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन देखते हैं, किसी जी आई, जी आई का फुल होता है फ्रेंड्स गैल्वेनाइज आयरन, ठीक है, किसी जी आई भूयोजन प्लेट की माप क्या होती है? तो सिक्सटी सेंटीमीटर गुना सिक्सटी सेंटीमीटर गुना six point three five. Question number seventy देखते हैं, एच आर सी का फुल फॉर्म, तो एच आर सी का फुल फॉर्म होता है फ्रेंड्स हाई रप्चरिंग कैपेसिटी, ठीक है, हाई रप्चरिंग कैपेसिटी। तो इसका सही आंसर हो गया option third. Question number seventy one देखते हैं। आईएसआई के नियम के अनुसार छत के किसी पंखे को ऊंचाई कितना होना चाहिए? तो इसका है मिनिमम 2.75 मीटर, ठीक है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 72 देखते हैं। किसी 11 केवी वाले केबल के लिए वांछित खाई होती है तो 0.9 मीटर, सही आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 73 देखते हैं। B I S bureau of Indian standard के अनुसार किसी संस्थापन में पूर्ण भार की व्यवस्था में अधिकतम वोल्टेज ड्रॉप से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तीन परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 74 देखते हैं। स्टेपर मोटर एक डैश होता है, तो स्टेपर मोटर हमारा सिंगल फेज एसी मोटर होता है, ठीक है फ्रेंड्स। और फिर सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन देखते हैं। किसी श्रृंखला परिपथ में कुल प्रतिरोध की गणना क्या होती है? तो कुल प्रतिरोध हम लोग R one plus R two जब श्रेणी क्रम में लगा रहता है तो हम लोग जोड़ देंगे डायरेक्ट, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम लोग आज सेवेंटी फाइव क्वेश्चन ही देखेंगे और बाकी बचे हुए क्वेश्चन सेवेंटी फाइव जो डेढ़ सौ तक है तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देख-, देखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। Thank you friends.